सबसे पहले हम यहाँ से शुरू करते हैं इन दो नंबर से, मतलब ये नंबर और ये नंबर का डिफरेंस लेना है ट्वेल्व माइनस एट, फिर जो ये नंबर लिखा है इसके दोनों डिजिट्स का डिफरेंस लेना है। इसी तरह से बाकी केसेस में भी ऐसा ही करना है। फोर एंड थ्री, तो फोर माइनस थ्री, फिर माइनस जो नंबर है इसके दोनों डिजिट्स का डिफरेंस, यहाँ देखेंगे नाइन एंड सिक्स का डिफरेंस, फिर इससे माइनस करना है ये इन दोनों डिजिट्स का डिफरेंस। तो अब देखिए यहाँ क्या आएगा, फोर, इनसे मिलेगा थ्री, आंसर आया वन, इससे मिलेगा वन, इससे मिलेगा जीरो, आंसर आया वन, इससे मिलेगा थ्री डिफरेंस, इससे मिलेगा टू, आंसर आया वन। मतलब हर बार ये डिफरेंस वन मिल रहा है। ट्वेल्व एंड टेन का डिफरेंस, फिर माइनस करेंगे यहाँ जो इन चार में से एक नंबर लिखा जाएगा उसके डिजिट का डिफरेंस, और वो आना चाहिए एक के बराबर। Four minus three means forty three, तो फोर्टी थ्री आंसर।